I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो अपना मैच रहेगा किस किस के बीच में, एक तरफ यहाँ से पंजाब है, दूसरी तरफ रहेगी kkr। तो क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शंस रहने वाली है, क्या आप टीम बना सकते हो, सब चीज़ें करने वाले हैं डिस्कस। तो वीडियो को आपको आखिर तक देखते रहना है एंड आखिर तक देखोगे तो पूरा फायदा मिलेगा, तो कहीं से भी स्किप नहीं करना। एंड, uh, उसके बाद में वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है और मक्खे पर ध्यान कोई नहीं देगा, ठीक है। बाकी बात करते हैं अपने मैच की, तो आ, ये रहने वाला है 3:30 इस मैच की हेडलाइन। मैच नंबर 2 Punjab cricket association stadium Mohali में जो मैच है वो खेला जाएगा। अब आ जाते हैं अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। बात करूँ मैं यहाँ पर मोहाली की, तो भाई यहाँ पर अगर बात करें तो 56 मैचेस हो चुके हैं, जिसमें कि 24 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 32 जीते यहाँ पर बैटिंग सेकंड ने, 0 मैच टाई है एंड 166 का एवरेज स्कोर है। मतलब आपको यहाँ पर भी कहीं ना कहीं चेज करते हुए दिख सकता है। एंड वहीं पर अगर बात की जाए तो भाई 160, 170 का राउंड आपको टोटल यहाँ पर जो है बनता हुआ दिख सकता है, ठीक है, मतलब उसी के आसपास। एंड वहीं पर अगर बात करें पिछले कुछ 4 मैचेस की, तो आपको ना इस ग्राउंड पर स्पिन और पेस दोनों ही जो विकेट से निकालते हुए दिख जाते हैं। जैसे, अ, 22 अक्टूबर 2022 यहाँ पर, अ, जम्मू एंड कश्मीर का मैच हुआ, 149 बनाए थे एंड उसके बाद में यहाँ से 152 बनाए सर्विसेज ने, 5 विकेट पेसर के थे, 5 विकेट स्पिन के थे। 22 अक्टूबर को ही एक और मैच हुआ था, उसमें भी आप देखोगे स्पिन और पेस दोनों के कहीं ना कहीं इक्वल विकेट्स देखने को मिलते हैं। हरियाणा और कर्नाटका का मैच था, ये मैच भी चेज डाउन हो गया था, मतलब दोनों मैचेस, दोनों मैचेस में चेज हो गया। 20 अक्टूबर को मैच हुआ, यहाँ पर 167 बन गए तो चेज नहीं हो पाया, बट विकेट 6 यहाँ से भाई स्पिन के थे और 4 विकेट यहाँ से पेस के देखने को मिलते हैं। और वहीं 20 अक्टूबर को एक और मैच हुआ था, वहाँ पर वही 184 बन गया तो फिर से टारगेट चेज नहीं हो पाया एंड 5 विकेट, अ, स्पिन और 9 विकेट यहाँ से पेस के थे। तो ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, बस ये है कि भाई अगर, अ, 160, 170, 180 तक स्कोर जा रहा है तो वो चेज़ नहीं हो पाया, अगर उससे नीचे है तो वो ईजिली चेज डाउन हो गया था। तो जो भी टीम आई थिंक टॉस जीतेगी वो बैटिंग सेकंड करना ज़्यादा चाहिए यहाँ पर। बाकी 22 विकेट स्पिन के हैं, 25 विकेट पेसर्स के थे पिछले 4 मैचेस में। वहीं पर अगर बात करें तो कहीं ना कहीं भाई इक्वल इक्वल विकेट्स है ना, 10 विकेट स्पिन के फर्स्ट में, 12 विकेट स्पिन के, अ, सेकंड इनिंग में, 11 विकेट पेस के फर्स्ट में और 14 विकेट पेसर्स के सेकंड इनिंग में। तो कहीं ना कहीं आपको बराबर बराबर जो विकेट्स है वो देखने को मिल जाते हैं। पंजाब किंग्स की तरफ से जो प्लेइंग 11 रह सकती है, शिखर धवन और इनका जो नई साइनिंग है मैथ्यू शॉर्ट, ये कर सकते हैं भाई ओपन यहाँ से, ठीक है। और Shikhar Dhawan Matthew Short best यहाँ से है नई टीम में। और बाकी उसके बाद में भानुका राजपक्षे आपको देखने को मिल जाते हैं, जो भी रिसेंटली में अच्छी फॉर्म में रहे थे। पिछले साल जब खेले थे पंजाब की तरफ से तो रन इन्होंने बनाए थे, ठीक है, वहाँ से भाई रन इन्होंने बनाए बढ़िया से।
जितेश शर्मा है, उसके बाद में ये है भाई एक अच्छे हार्ड हिटर, और रिसेंट की बात करूँ तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा है। अब थोड़ा बैटिंग में हो सकता है चार की जगह पर ही आपको छः पर भी देखने को मिल जाए। उसके बाद में यहाँ से सिकंदर रजा है, तेईस एक बीस ठीक ठाक से स्कोर है। अब देखो या तो यहाँ पर सिकंदर रजा खेलेगा या यहाँ पर आपको कौन खेलता हुआ दिखेगा, या यहाँ पर आपको नथन एलिस खेलता हुआ दिखेगा, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक जो है पूरी टीम में खेलने वाला है। सिकंदर रजा भी रिसेंटली में ठीक कर रहा था तो मेरे ख्याल से वो खेलेगा, बट अगर वो नहीं खेलता है तो भाई सीधा ऑप्शन है टीम के पास में नथन एलिस के पास में जाने के लिए। आ, बाकी उसके बाद में शाहरुख खान है, कुछ ज़्यादा अच्छी फॉर्म में शाहरुख खान भी यार रहे नहीं है, आ, तो मैं तो उतना लेना नहीं चाहूँगा शाहरुख खान को, ठीक है। आ, वैसे भी बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है। उसके बाद में सैम करन मस्ट बनता है, ये बैटिंग में भी थोड़ा ऊपर आ सकता है। बाकी विकेट्स तो अभी रिसेंट में तो उतने नहीं निकाले, दो मैच फ्लॉप भी है, बट भाई ठीक ठाक देखने को मिलता है। आपको पता है फ्रेंचाइजी वर्ल्ड में आपका सैम करन का नाम बन चुका है, सीवीसी ऑप्शन भी बनेगा। बाकी यहाँ से राज अंगद बावा है जो कि राइट आर्म मीडियम डालते हैं, ठीक है। रन्स वगैरह बीच बीच में भाई बना लेता है काफ़ी सही, और विकेट तो ठीक है, दो मैच बॉलिंग कराई है, एक में निकाला एक में नहीं निकाला है। उसके बाद में इधर से ऋषि धवन रहेगा, ये इस ग्राउंड पर इंपॉर्टेंट बनता है। रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो बहुत अच्छे विकेट्स इन्होंने निकाल रखे हैं। उसके बाद में राहुल चहर है, इनका भी पिछले तीन मैच ठीक ठाक है, उससे पहले बीच बीच में विकेट लेस थे काफ़ी। एंड then उसके बाद में अर्शदीप सिंह आते हैं जिन्होंने अभी के लिए तो कंसिस्टेंटली विकेट जो है निकाल ही रखे पिछले कुछ मैचेस से। ये हो जाते हैं पूरी पंजाब किंग्स की तरफ से एक प्लेइंग इलेवन। अब अगर इसमें देखो बहुत आ, बात कीजिए कि भाई पूरे ओवर कौन कौन डालेगा, और अगर नेथन एलिस खेलता है तो वो किसकी जगह पर खेलेगा। पहली बात वो सिकंदर रजा की जगह पर खेलेगा, बट जब आएगा तो फिर उसमें ना आ, कोई ना कोई या तो राज अंगद बाबा यहाँ से बाहर हो सकता है या फिर यहाँ से ऋषि धवन को बैठना पड़ेगा, ठीक है। इन दोनों में से किसी एक को बाहर जाना पड़ेगा और नेथन एलिस टीम के अंदर आता है तो सिकंदर रजा, क्योंकि बेंच प्लेयर के भी बात करूंगा तो बता दूंगा, फिर इधर भी कोई ना कोई एक बैट्समैन आएगा। तो ये हो जाते हैं पंजाब किंग्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब देखो इधर से बॉलर कौन कौन है, अर्शदीप, राहुल चहर, ऋषि धवन, बावा, उसके बाद में सैम करन है और एक सिकंदर रजा भी कहीं ना कहीं बॉलर है, और एक है मैथ्यू शॉर्ट। अब मैथ्यू शॉर्ट और सिकंदर रजा को खिलाने का सबसे एक मैं बोलूँगा फ़ायदा क्या है, क्योंकि कोलकाता की टीम में लेफ्ट हैंडर्स बहुत है, चाहे फिर वहाँ से हम नीतीश राणा को रख लें, चाहे फिर हम वहाँ से वेंकटेश अय्यर को रख लें, ठीक है। वहाँ पर ना लेफ्ट हैंडर बहुत है, सुनील नारायण भी कहीं ना कहीं लेफ्ट हैंडर है, तो इस वजह से सिकंदर रजा और मैथ्यू शॉर्ट को यहाँ पर खिलाया जा सकता है और उनका यूज़ भी पूरे अच्छे तरीके से हो सकता है। और मैथ्यू शॉर्ट आपको पता है बीबीएल में खेलता था, ये शुरुआत में ओवर डालने आ जाता था और इतना लक्की बंदा है ना ये विकेट लेने के मामले में, तो चाहे ख़राब बॉल तो भी इसको विकेट मिल जाता है शुरुआती ओवर्स में ना। तो ये कुछ हो जाते हैं पंजाब की तरफ से। अब देखो और कौन कौन डालेगा पूरे पूरे। अर्शदीप सिंह यहाँ से भाई पूरे चार ओवर डाल सकता है, ऋषि धवन यहाँ से तीन से चार ओवर डालता हुआ आपको दिख सकता है, राहुल चहर भी कहीं ना कहीं आपको तीन से चार ओवर डालता हुआ दिखेगा, सैम करन के पूरे चार ओवर आने वाले, सिकंदर रजा और मैथ्यू शॉर्ट एक पार्ट टाइमर के उसमें एक से दो ओवर यहाँ से डाल सकते हैं। देन आते हैं नेक्स्ट निकल कर, और शुरुआत में कौन डालेगा ये बताता हूँ। अर्शदीप सिंह और सैम करन यहाँ से शुरुआत में वो डालने वाले। डेथ की बात की जाए उसमें आपको अर्शदीप सिंह एक तरफ से देखने को मिलेंगे, सैम करन एक तरफ से, और हो सकता है ये बाबा को आखिर में एक और दे दे, अदरवाइज नहीं।
कोलकाता की तरफ से अगर देखा जाए तो यहाँ से भाई गुरबाज और वेंकटेश अय्यर जो है मेरे ख्याल से ओपन कर सकते हैं, दोनों ही प्लेयर। गुरबाज ठीक ठाक रहा है, आई थिंक यहाँ पर ना आईपीएल में आके छाप जरूर छोड़ना चाहेगा, लास्ट टाइम तो मौका मिला ही नहीं था। वेंकटेश अय्यर अगर ओपन करे तो बिल्कुल बढ़िया बनेगा। एंड पिछले अगर हम कुछ मैचेस देखते हैं वेंकटेश अय्यर के तो उसमें बहुत बढ़िया फॉर्म में रहे, अट्ठाईस, बयालीस, फिफ्टी सेवन, सिक्सटी टू, दो मैच फ्लॉप भी है, बट उसके बाद में फोर्टी थ्री है और बीच में एक बार तो छः विकेट भी निकाल रखे हैं, बट बहुत ज़्यादा विकेट लेने में कंसिस्टेंट यहाँ से नहीं थे। बट आई थिंक अगर ओपन करेगा तो लेना बनता है वेंकटेश अय्यर को। बाकी उसके बाद में यहाँ से नीतीश राणा है। अब नीतीश राणा ठीक ठाक किया हुआ है, बॉलिंग तक कराई हुई है पिछले सारे मैचेस में। आज बॉलिंग कराने के चांस थोड़े से कम रहेंगे, बट देखो एज अ प्रॉपर बैटर अगर बात की जाए नीतीश राणा की तो बहुत बेहतर बनता है। रखना चाहो तो आप रख सकते हो स्मॉल लीग में, बस एक रिकॉर्ड का वेट करना, आगे जो मैं आपको बताने वाला हूँ नीतीश राणा के बारे में। उसके बाद में यहाँ से रिंकू सिंह है, seventy nine, thirty eight, forty five और ट्वेंटी थ्री का इनकी तरफ से स्कोर जो है देखने को आपको मिल जाता है। एंड, uh, आपको ना बीच बीच में आईपीएल में अभी पूरे, uh, सीजन में आपको बीच बीच में रिंकू सिंह की कहीं ना कहीं अच्छी इनिंग देखने को मिलती रहेगी। बाकी उसके बाद में यहाँ से आंद्रे रसल है, आंद्रे रसल भैया का भी जो बॉलिंग से फॉर्म रहा है वो काफ़ी ठीक रहा है। उसके बाद में यहाँ से अनुकूल सुधाकर रॉय आपको खेलते हुए दिख सकते हैं, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। हालांकि बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट तो नहीं है, बट बीच बीच में एक दो विकेट, एक दो विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। बैटिंग से भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन ये दे सकते हैं। बाकी उसके बाद में सुनील नारायण है जो इस ग्राउंड पर बहुत अच्छा खेलते हैं। रिसेंट अगर देखा जाए तो पिछले चार पाँच मैचेस में दो बार विकेट लेस है, चार बार विकेट निकाले हुए हैं। शार्दुल ठाकुर, इनके नाम भी कहीं ना कहीं विकेट्स है, कुछ कुछ मैचेस में विकेट लेस भी गए हैं। एंड उसके बाद में आता है उमेश यादव। अब उमेश यादव अगर देखा जाए तो उतने विकेट नहीं है उमेश यादव के ना, आपको जीरो विकेट ज़्यादा देखने को मिले, बट जो जो विकेट है वो तीन तीन विकेट है। एक चीज़ बता दूँ, लास्ट टाइम जब उमेश यादव खेला था ना पिछले साल, तो उमेश यादव बहुत बढ़िया बॉलिंग की थी। शुरुआत में स्विंग करा रहा था, पहला ओवर लेके आ रहा था, विकेट निकाल रहा था, वो आज भी कर सकता है, ठीक है। तो उमेश यादव अपने लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट बनेगा कहीं ना कहीं। बाकी लोकी फर्गूसन है और ठीक ठाक सा किया हुआ है लोकी ने भाई ने एक एक दो दो विकेट के साथ में। उसके बाद में हमारे पास में मिस्टर स्पिनर वरुण चक्रवर्ती का नाम जो है आ जाता है। आजकल नाम देखने को मिलता नहीं, वर्ल्ड कप हुआ है ना तब से आ, सिर्फ आईपीएल में ही रहते हैं। तो ये कुछ है इनकी रिसेंट फॉर्म। वहीं पर अब बात करते हैं कोलकाता की तरफ से इंपॉर्टेंट पिक्स की। सबसे पहले बताता हूँ ओवर कौन कौन डाल सकते हैं। चक्रवर्ती, फर्ग्यूसन, उमेश यादव, शार्दुल ठाकुर, नारायण, उसके बाद में रसल। आई थिंक ये छह बॉलर इनकी टीम में यूज़ हो सकते हैं। सुधाकर रॉय को ये यूज़ कर सकते हैं एक से दो ओवर डलवाने के लिए, ऐसी चीज़ लाइक पॉसिबल है। यहाँ पर आपको लोकी फर्ग्यूसन या फिर टिम साउदी कोई एक खेलता हुआ दिख जाएगा, दोनों में से कोई कोई एक ही खेलता है। लास्ट टाइम भी इनके पास में थे प्लेयर्स, बट ये किसी एक ही ओवर से इसको खिला रहे थे यहाँ से इस वाली पोजीशन पर। अब देखो यहाँ से ना चक्रवर्ती दो से तीन ओवर जो मेरे को लगता है डालेगा यहाँ से, और फर्ग्यूसन पूरे चार डाल सकता है, उमेश यादव पूरे चार डाल सकता है, शार्दुल ठाकुर भी कहीं ना कहीं आपको तीन से चार ओवर डालता हुआ दिखेगा। बाकी यहाँ से आ जाता है चार ओवर भाई सुनील नारायण के।
रसल के चांसेस है, बट आई थिंक रसल वाले जो ओवर्स है ना वो वरुण चक्रवर्ती के साथ में, सुधाकर रॉय के साथ में कहीं ना कहीं आपको बढ़ते हुए नजर आ जाएंगे। शुरुआत में कौन करेगा? शुरुआत में आपको उमेश यादव और लोकी फर्ग्यूसन जो है बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। डेथ की अगर बात की जाए उसमें शार्दुल ठाकुर है, उमेश यादव है, फर्ग्यूसन का एक एक ओवर जो है आने वाला है। रसल आई थिंक कहीं ना कहीं मिडल में अपने ओवर जो है वो खत्म कर लेंगे। अब इधर से इंपॉर्टेंट पिक्स कौन कौन से? गुरबाज हुआ, वेंकटेश अय्यर हुआ, यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है, रसल है, नारायण है, शार्दुल ठाकुर है, उमेश यादव है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स बनते हैं कोलकाता की तरफ से। अब आते हैं बेंच प्लेयर के ऊपर जो यहाँ से kkr की तरफ से रहने वाले हैं। तो इनके पास में ना जगदीशन है, अगर ये यहाँ से आ, क्या है कि गुरबाज को नहीं खिलाना चाहे, ठीक है, तो उस केस में इनके पास में प्रॉपर बैटर रहेंगे जगदीशन, जो काफ़ी ठीक है। अगर फॉर्म की बात की जाए तो वो भी ठीक ठाक सा ही रहा है। उसके बाद में मनदीप सिंह है, पिछले पाँच मैच में तीन में रन है, दो में फ्लॉप है। उसके बाद में यहाँ से डेविड वीस है, जिनका बॉलिंग से कुछ ज़्यादा अच्छा फॉर्म अभी के लिए नहीं है, पहले बहुत विकेट निकाल रहे थे बट अभी तो नहीं है पिछले सात आठ मैचेस में। उसके बाद में टिम साउदी रहे हैं, एक एक विकेट तो वही रहा है, दो तीन विकेट निकाले बल्कि इन्होंने। उसके बाद में कुलवंत खेजरोलिया है जो मार ज़्यादा खाते हैं, विकेट कम लेते हैं। उसके बाद में हर्षित राणा दो मैच खेले, एक में विकेटलेस एक में जीरो। उसके बाद वैभव अरोड़ा, आपको याद होगा ये पंजाब किंग्स से खेल रहे थे और इन्होंने बीच बीच में ना विकेट अच्छे निकाले थे, बॉलर मतलब ठीक है ये। उसके बाद में यहाँ से सुयश राणा रहेंगे, जिनका कोई भी रिकॉर्ड यहाँ से जो है अवेलेबल है नहीं, तो ये हो जाते हैं कोलकाता के बेंच प्लेयर्स। उसके बाद में अगर बात करें हम यहाँ से पंजाब किंग्स की तरफ से, तो इनके पास में प्रभ सिमरन सिंह है, जो भाई काफ़ी अच्छा बैटर है, मतलब रन तो भाई ने बहुत बढ़िया बनाए हुए पिछले कुछ मैचेस में ना देखा जाए तो। आ, उसके बाद में यहाँ से हरप्रीत सिंह रहेंगे, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, तो ज़्यादा दिक्कत है नहीं यहाँ से। अगर सिकंदर रजा की जगह पर किसी को भी खिलाना चाहे शिखर धवन तो भाई यहाँ से खिला सकते हैं। उसके बाद में अथर्व टाइडे रहेंगे, जिनका बैटिंग से अगर देखा जाए तो भाई इन्हें तीस पैंतीस तीस पैंतीस रन हर मैच में बना रखे हैं। उसके बाद में यहाँ से आ जाता है शिवम सिंह, इनका कुछ मैं बोलूँगा कि टी ट्वेंटी फॉर्म अवेलेबल यहाँ से था नहीं, तो इनका बस लिस्ट या फर्स्ट क्लास परफॉर्मेंस आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। उसका नथन एलिस रहेंगे, विकेट नथन एलिस निकाले हुए हैं। उसके बाद में हरप्रीत बरार है, खेलने के चांस थोड़े से कम बनेंगे क्योंकि ऑलरेडी अगर मैथ्यू शॉर्ट खेले, खेलेगा वो स्पिन हो जाएगा। राहुल चहर इनके पास में एक स्पिन ऑप्शन अवेलेबल है, आ, सिकंदर रजा अगर खेलता है वो इनके पास में एक स्पिन ऑप्शन अवेलेबल रहेगा, तो हरप्रीत बरार के खेलने के चांस थोड़े से कम है, बट हो सकता है मौका मिल जाए इनको भी। एंड बाकी यहाँ से कवर अप्पा रहेगा। अब देखो इसके ऊपर ध्यान रखना, इसने इस ग्राउंड पर भी अच्छे विकेट्स निकाले एंड अगर इनके रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो भाई बहुत ज़बरदस्त है, मतलब तीन दो एक तीन पाँच, बहुत बढ़िया इनको विकेट्स जो है इस ग्राउंड पर आपको देखने को मिल जाता है। हर मैच में विकेट निकाला एक तरीके से। रिसेंट फॉर्म भी ठीक है और इस ग्राउंड पर भी अच्छा है। उसका बाद मोहित राठी रहेंगे, इनका भी वही है, फर्स्ट क्लास परफॉर्मेंस अवेलेबल था तो वो टेस्ट मैचेस वाला है, तीन दो दो विकेट बीच बीच में निकाल रखे हैं। और उसके बाद में आपको देखने को मिलते हैं यहाँ से बलतेज सिंह, एक एक तीन तीन एक एक एक, भाई के हर मैच में विकेट है। इस ग्राउंड पर भी बलतेज सिंह ने अच्छा किया हुआ है क्योंकि इन लोगों का तो डोमेस्टिक ग्राउंड एक तरीके से ना। तो ये है पंजाब किंग्स की तरफ से जो पूरी playing eleven and bench player रहते हैं। अब बात करते हैं अपने वेन्यू की।
साठ मैचेस खेल चुकी है पंजाब किंग्स, क्योंकि अभी जो दो तीन साल से आईपीएल देख रहे हैं उनको लगेगा कि यार ये कौन सा ग्राउंड है, तो भाई यही है पंजाब किंग्स का होम ग्राउंड, जहाँ पर पहले बहुत मैचेस होते थे। तो यहाँ पर ना साठ मैचेस पंजाब किंग्स ने खेले, चौंतीस जीते, छब्बीस हारे। वहीं पर अगर बात की जाए कोलकाता की, उन्होंने सात खेले, चार जीते और तीन हारे, तो रिकॉर्ड दोनों टीम्स का ठीक है इस ग्राउंड पर। एंड वहीं पर अगर बात की जाए पिछले कुछ मैचेस की जो पंजाब किंग्स की तरफ से रहे हैं, तो आपको एक दो नाम देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पर पाँच मई 2019 को मैच हुआ था सीएसके वर्सेस पंजाब के बीच में, तीन विकेट सैम करन के थे उस मैच में। तीन मई 2019 को मैच हुआ पंजाब वर्सेस केकेआर के बीच में, मतलब यही दोनों टीम्स के बीच में हुआ था, जिसमें केकेआर ने चेज डाउन कर दिया था। वन एटी थ्री का टोटल, 55 रन सैम करन के थे, विकेटलेस रहे थे सैम करन। उस मैच में कोई भी ऐसा बॉलर नहीं था जो आज हो और विकेट निकाला हो। बाकी उसके बाद में सिक्सटीन ऑफ अप्रैल 2019 को मैच हुआ था पंजाब वर्सेस राजस्थान के बीच में, जिसमें राजस्थान चेज डाउन नहीं कर पाई थी। उस मैच में दो विकेट आपको अर्शदीप सिंह के जो है यहाँ से देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ से मोस्टली क्या है कि सैम करन अच्छा करता है, चाहे बैटिंग ले लो फिर चाहे बॉलिंग ले लो, दोनों में ठीक है। अगर बात करें केकेआर की कि उन्होंने इस ग्राउंड पर कैसा खेला है और उनकी तरफ से कौन से जो प्लेयर से निकल कर आते हैं, तो पंजाब केकेआर का जो मैच हुआ था तीन मई 2019 को, उसमें रसल ने 24 बनाए थे, रसल का एक विकेट था और नीतीश राणा ने भी एक और डालकर एक विकेट निकाला था। सात मई 2017 को मैच हुआ पंजाब वर्सेस केकेआर के बीच में, जिसमें नारायण ने 18 बनाए, सुनील आ, सुनील नारायण का एक विकेट था, उमेश यादव का आपको एक विकेट देखने को मिल जाता है। और उसके बाद में 2016 में मैच है जिसमें शकीब अल हसन के 11 है जो कि आज अवेलेबल है नहीं, उमेश यादव का एक विकेट था, सुनील नारायण के। तो भाई कुल मिलाकर दो ही प्लेयर निकल कर आ रहे हैं, एक उमेश यादव एक सुनील नारायण। रसल का इसी एक मैच में बस आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, बाकी में तो नहीं है। तो यहाँ से भाई देखो आ, क्या कहते हैं, सुनील नारायण है और उसके बाद में एक आपको यहाँ से उमेश यादव देखने को मिल जाता है। बात करें अपने वेन्यू लीडर्स की, इस ग्राउंड पर रन किसने बनाए हैं, तो उसमें शिखर धवन है पंद्रह मैच में 439 रन, 31 का एवरेज है उनका। उसका बाद में मनदीप सिंह है जिन्होंने 27 मैच में 436 रन यहाँ से बना रखे हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है। खेलने के चांस उनके थोड़े कम है बट है ज़रूर। और उसके बाद में ऋषि धवन है नौ मैच में 238, क्योंकि जब ये अपनी डोमेस्टिक टीम से खेलते हैं थोड़ा बैटिंग करने ऊपर आते हैं तो रन वगैरह आपको उनकी तरफ से देखने को मिले हुए हैं। उसके बाद में सैम करन है जिन्होंने पाँच मैच में एटी सेवन बनाए थे, एक ही मैच में फिफ्टी फाइव की इनिंग है, बाकी मैच में तो फ्लॉप ही रहे बैटिंग से। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, सुनील नारायण इस ग्राउंड पर अच्छा करता है, छह मैच में बारह विकेट के साथ में आपको वो देखने को मिल जाता है। उसके बाद में ऋषि धवन है ग्यारह मैच में नौ विकेट एंड कावेरप्पा है जिन्होंने चार मैच में भाई आठ विकेट्स निकाले हुए हैं। सैम करन की बात की जाए पाँच मैच में सात विकेट उनके और उमेश यादव है चार मैच में चार विकेट के साथ में। तो ये हो जाते हैं कुछ हमारे आज की जो वेन्यू लीडर्स से बैटिंग एंड बॉलिंग से। उसके बाद में आते हैं अपने हेड टू हेड स्टैट्स के ऊपर। तीस मैचेस खेल चुके हैं दोनों ही टीम, दस जीती है पंजाब, बीस जीते के के आर। के के आर ने ज़्यादा बार यहाँ से जो है बाजी मारी है। अब आते हैं अपना हेड टू हेड लीडर्स के ऊपर कि भाई हेड टू हेड में कौन अच्छा करता है। बट उस बात करते हैं अपने देखो हेड टू हेड लीडर्स के बैटिंग सेक्शन से आंद्रे रसल है दस मैच में तीन सौ इकतीस बना रखे हैं, सुनील नारायण ने तेरह मैच में वन सेवेंटी थ्री बना रखे हैं, नीतीश राणा आठ मैच में एक सौ दस है। पंजाब की तरफ से कोई प्लेयर देखने को मिलता नहीं है, आपको पता है पंजाब की टीम सबसे ज़्यादा चेंजेस करती है टीम में हमेशा हर साल, आ, तो भाई उनकी तरफ से कोई ऐसा हेड टू हेड में बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, सारे तो बदल दिए उन्होंने। तो रसल है दस मैच में तीन सौ इकतीस जो अच्छा करता है अगेंस्ट पंजाब। सुनील नारायण बैटिंग से ठीक ठाक है। नीतीश राणा एक फ्लॉप होने वाला प्लेयर है, आठ मैच में 110 ही रन आज तक नीतीश राणा ने बनाए हैं, जिसमें थर्टीन का एवरेज है उनका। और आपको बता दूं इसमें भी ना इनकी दो ठीक इनिंग देखने को यहाँ से मिल जाती है, जिसमें एक सिक्सटी थ्री है और एक में और इन्होंने रन बनाए थे, बाकी सब में इतने ज़ीरो मारे हैं नीतीश राणा ने, मतलब हद नहीं आठ मैचेस में। आ, वहीं पर अगर बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए, सुनील नारायण बहुत बढ़िया खेलते हैं, बाईस मैच में बत्तीस विकेट है। एक डिफरेंशियल सीवीसी भी कहीं ना कहीं सुनील नारायण आपके लिए इस मैच में बन सकता है। उमेश यादव क्यों मैं लेने को बोल रहा था, ग्यारह मैच में अट्ठारह विकेट है उमेश यादव के हेड टू हेड में, ऐसा कोई मैच नहीं जिसमें उमेश यादव ने अगेंस्ट पंजाब किंग्स विकेट ना निकाला हो। आंद्रे रसल दस मैच में चौदह विकेट के साथ में देखने को मिल जाते हैं। अब अगर बात करें अपने इनिंग वाइज की कि भाई इनिंग वाइज कौन अच्छा करता है कौन नहीं, तो उसमें शिखर धवन है। अगर आप इस ग्राउंड पर देखोगे तो सेकंड बैटिंग करते वक्त भाई ने ठीक किया, बट सेकंड बैटिंग करते वक्त एक दो बार फ्लॉप भी हुआ है, तो आई थिंक फर्स्ट और सेकंड दोनों में ठीक रहेगा। हेड टू हेड की बात की जाए तो भाई यहाँ पर भी आपको सही देखने को मिल जाता है स्कोर, बहुत बड़ी इनिंग तो नहीं है बट हाँ बीस पच्चीस बीस पच्चीस रन शिखर धवन के हर मैच में, एक दो में फ्लॉप भी हुए हैं। वहीं बात की जाए सैम करन की, इस ग्राउंड पर भाई तीन बार विकेट लेस है, ठीक है, पिछले पाँच छः मैचेस में। उसके बाद में एक बार तीन विकेट है, एक बार चार विकेट है, मतलब अगर चला है तो भाई ऐसा चला कि रोकने वाला कोई नहीं, और जब पिटा है तो ऐसा पिटा कि विकेट लेस है सीधा, ठीक है, विकेट मिला ही नहीं है सैम करन को। एंड अगर बात की जाए हेड टू हेड में तो वहाँ पर भी इतना बहुत कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तीन बार विकेट लेस रहा है और दो बार इसने विकेट निकाले, एक और दो। तो अब देख लेना सैम करन को जो भी आप सी वी सी बना रहे हो, थोड़ा सा एक रिस्क तो रहेगा इनको बनाने में, बट उसके बाद में राहुल चहर है जो इस वेन्यू पर तो खेले नहीं है। हेड टू हेड की बात की जाए तो यहाँ से आप देखोगे एक बार सेकंड बैटिंग करते, एक बार सेकंड बॉलिंग करते हुए विकेट लेस है, एक बार फर्स्ट बॉलिंग करते हुए विकेट लेस है, बाकी सब में या तो चार विकेट है या दो विकेट आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद में यहाँ से अर्शदीप सिंह है, वेन्यू पर दो मैचेस खेले हैं, दोनों में फ्लॉप है। हेड टू हेड की अगर बात की जाए भाई छः में से तीन मैच में फ्लॉप है और तीन में इसने निकाले हैं विकेट, जिसमें दो तो फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त है और एक बार इन्होंने सेकंड बॉलिंग करते वक्त विकेट निकाला है। नेक्स्ट देखते हैं कोलकाता की तरफ से जो प्लेयर्स है, तो उसमें यहाँ से एक तो नीतीश राणा है, ठीक है, एक यहाँ से नीतीश राणा है जो कि वेन्यू पर खेला नहीं है। और अगर हेड टू हेड की बात करूं, जो मैं आपको दो इनिंग बता रहा था कि एक थर्टी वन की खेली है, एक सिक्सटी थ्री की खेली है, दोनों ही बैटिंग फर्स्ट करते हुए आई है। और अगर बात की जाए भाई वैसे तो फिर फ्लॉप रहा है एकदम, एकदम अटर फ्लॉप रहा है। आप ये मत समझना कि फर्स्ट बैटिंग करे तो एकदम चांद पर रन ले जाएगा, ये नहीं, फर्स्ट बैटिंग करते वक्त भी फ्लॉप है और सेकंड करते वक्त भी फ्लॉप है। बस कुल मिलाकर आठ में से दो बार चलाई है, वो बैटिंग फर्स्ट है।
उसके बाद में वेंकटेश अय्यर इस ग्राउंड पर खेला नहीं है, वेन्यू के सॉरी इस ग्राउंड पर खेला नहीं है। हेड टू हेड की अगर बात की जाए, एक बार अच्छा है, एक बार तीन ही रन बनाए थे। उसके बाद में रसल भैया वेन्यू पर है 24 का स्कोर। अगर बात की जाए हेड टू हेड में 70 रन एक विकेट, 10 रन विकेट लेस, फिर 5 रन है, फिर 24 रन एक विकेट और फिर यहाँ से 48 है। मतलब बैटिंग या बॉलिंग किसी ना किसी से तो आंद्रे रसल ने पॉइंट दिए हैं। बात की जाए सुनील नारायण की, इस वेन्यू पर आज तक सिर्फ एक बार ही विकेट लेस है ये, बाकी के जो 5 मैचेस रहे हैं उसमें इन्होंने दो तीन चार ऐसे विकेट जो भाई निकाले, स्पेशली फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त तो ज़्यादा निकाले। अगर बात की जाए हेड टू हेड सेक्शन की, तो यहाँ पर भी आपको आ, इनके जो विकेट्स है वो ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं। दो बार विकेट लेस है, एक बार सेकंड बॉलिंग, एक बार फर्स्ट बॉलिंग, बाकी टाइम विकेट्स इनके तरफ से रहते हैं। तो एक डिफरेंशियल सीवीसी आपके लिए सुनील नारायण आज के लिए बन सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से उमेश यादव रहेंगे। उमेश यादव का भाई वेन्यू जो है वो एक एवरेज मान सकते हो, एक एक विकेट निकाला हुआ है। हेड टू हेड की अगर बात करें, तीन तीन विकेट पर हाथ मारा है सीधा, तीन विकेट या चार विकेट पर हाथ मारा है उमेश यादव ने सीधा, एक दो विकेट पर तो गया ही नहीं है। तो एक ग्रैंड लीग के लिए सीवीसी चॉइस भी आपके लिए जो है उमेश यादव यहाँ से बन जाता है बिल्कुल। अब देखो बात करते हैं अपनी माई मास्टर इलेवन की टीम की। तो यहाँ से अगर मैंने विकेट कीपर सेक्शन में देखोगे तो गुरबाज को पिक किया हुआ है। उसके बाद में नीतीश राणा, अय्यर, धवन है। चाहो तो नीतीश राणा की जगह पर भानुका राजपक्षा के साथ में आप जा सकते हो। ऑलराउंडर में रसल है, नारायण है, सैम करन है, मैथ्यू शॉर्ट को पिक किया है। Bowler section Umesh Yadav, Shardul Thakur and मेरे पास में राहुल चहर है। तो भाई ये हो जाती है आज के लिए टीम। कैप्टन हमने किया रसल भैया को, वाइस कैप्टन किया सैम करन को। चाहो तो वाइस कैप्टन नारायण के साथ में भी जा सकते हो, रिकॉर्ड अच्छा ही है क्योंकि नारायण का भी। और हाँ, ग्रैंड लीग में मैथ्यू शॉर्ट को एज सीवीसी करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, या फिर मिनी ग्रैंड लीग अगर खेल रहे हो तो उसमें भी ज़रूर कर लेना अगर ये खेलता है तो। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करने। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।